Hello friends, welcome to examhelplogger study portal. मेरा नाम है आशीष। तो चलिए आज हम स्टार्ट करेंगे commerce की पहली क्लास। जी हाँ, आज हम लोग commerce के बेसिक्स को सीखने वाले हैं, जिससे कि आने वाले जितने चैप्टर्स हैं, जितने भी सब्जेक्ट्स हैं, हम लोगों को बहुत आसानी से कोई दिक्कत ना आए हमें समझने में, क्योंकि सबसे ज़्यादा परेशानी ये होती है नई चीज़ जब हम लोग सीखने बैठते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें हम लोगों को समझ में नहीं आती हैं। तो आप लोगों की दुविधा दूर हो जाएगी, आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से सारे जो कॉन्सेप्ट हैं वो समझ में आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे commerce से। commerce क्या होता है? देखिए, जनरली हम क्या समझते हैं कि 10th class के बाद जो हम सब्जेक्ट लेंगे, हम जो स्ट्रीम लेंगे, उसे commerce बोलते हैं। लेकिन commerce सिर्फ इतना ही नहीं है। commerce का एक्चुअल मतलब होता है buying and selling of goods and services, यानी कि जब हम वस्तुओं और सेवाओं को खरीदते हैं और बेचते हैं, उनका व्यापार करते हैं, यानी कि वस्तुओं को मान लीजिए मैंने बिस्किट के पैकेट खरीदे और उनको बेच दिया, तो इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं commerce, और उससे कुछ पैसे कमाए, ठीक है ना। इसी को हम क्या बोलते हैं? commerce बोलते हैं। अब आगे समझेंगे हम बिजनेस क्या होता है। बिजनेस एक economic activity है। बिजनेस एक economic activity है जिसमें क्या होता है, buying and selling of goods and services, यानी कि चीज़ों को खरीदना और चीज़ों को बेचना पैसे कमाने के लिए, प्रॉफिट कमाने के लिए। अब यहाँ पे हम ये समझेंगे कि commerce भी वही था, बिजनेस भी वही है, ऐसा नहीं है। बिजनेस एक बड़ी चीज़ है जिसके अंदर commerce समाया हुआ है। बिजनेस एक बहुत बड़े प्रोसेस को बोलते हैं और commerce उसका एक छोटा सा पार्ट है। कैसे? मान लीजिए बिजनेस के अंदर क्या होता है, बिजनेस के अंदर प्रोडक्शन भी होता है, बिजनेस के अंदर मैन्युफैक्चरिंग भी होता है। तो बिजनेस एक बहुत बड़ी एक्टिविटी है जो कि बिजनेस के आइडिया से शुरू होती है और जिसका कोई अंत नहीं है, ठीक है। जो कि अंत आप ये समझ सकते हैं कि जो आपने प्रोडक्ट है उसको बेच दिया और उससे जो प्रॉफिट हुआ आपको, तो एक्चुअल में वहाँ तक बिजनेस है। लेकिन commerce क्या है? commerce उसका एक पार्ट है, सिर्फ वस्तुओं को खरीदना, चीज़ों को खरीदना और बेच देना, ये commerce है। लेकिन बिजनेस क्या है? प्रोडक्शन भी इंक्लूड है उसमें। मान लीजिए मैंने कोई बहुत बड़ी फैक्ट्री लगाई बिस्किट्स को बनाने की, फिर मैं आगे उसको जितने भी डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स हैं उसके ज़रिए आगे पहुंचाऊंगा, शॉप्स पे आएंगी वो चीज़ें और फिर उसको हम सेल करेंगे। तो बिज़नेस एक बहुत बड़ी जिसे हम कह सकते हैं चीज़ है, लेकिन commerce जो है वो बिज़नेस का एक पार्ट है। commerce छोटा है, बिज़नेस बहुत बड़ी चीज़ है। बिज़नेस क्या है? Buying and selling of goods and services, और उसमें प्रोडक्शन भी इंक्लूड है, मैन्युफैक्चरिंग भी इंक्लूड है। मैंने बिज़नेस करना चाहा तो मैं क्या करूँगा, मैं प्रोडक्शन भी कर सकता हूँ, ठीक है ना। मैं चाहूँ तो बिजनेस, मैं चाहूँ तो मैं बिस्किट्स की फैक्ट्री लगा सकता हूँ, प्रोडक्शन कर सकता हूँ किसी भी चीज़ का। तो ये पूरा बिजनेस कहलाता है। अब नेक्स्ट जो हम डेफिनेशन देखेंगे वो देखेंगे economics, अर्थशास्त्र क्या होता है। नाम से पता चल रहा है अर्थशास्त्र, यानी कि शास्त्र का मतलब होता है पढ़ाई, ठीक है। तो economics किस चीज़ की पढ़ाई है? मनी की, यानी कि अर्थ की यानी कि पैसे की पढ़ाई है। कहाँ से एक इंडिविजुअल जो है, मैं कहाँ से किस प्रकार से अपनी जीवन चलाता हूँ, मैं कहाँ से पैसा लेकर आता हूँ, उसे कहाँ खर्च करता हूँ, मैं अपनी सेटिस्फेक्शन को पूरा करने के लिए, अपनी ज़रूरत की चीज़ों को पूरा करने के लिए, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कैसे कैसे मैं अपनी लाइफ को चलाता हूँ, तो वो क्या है, वही उसकी स्टडी को economics कहते हैं। Economics is a study of human behaviour, how a human earn money and spent. उसके बाद हम देखते हैं accountancy किसे बोला जाता है। देखिए accountancy भी एक पढ़ाई है, एक प्रोसेस है। अकाउंटिंग एक प्रोसेस है किस चीज़ का? हमारे बिजनेस में बहुत सारी एक्टिविटी ऐसी होती हैं जिसे रिकॉर्ड करना, ठीक तरीके से रिकॉर्ड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो भी अकाउंटिंग के प्रिंसिपल्स बने हैं, ठीक है, जो भी उसके कॉन्सेप्ट हैं, उसको फॉलो करते हुए चीज़ों को रिकॉर्ड करना, सो that सिर्फ ना ही हम समझ पाएँ, सामने वाला भी समझ जाए। बैंक्स हैं, कंपनीज हैं, अकाउंट्स बनाती हैं, ठीक है, जिससे कि वो अपनी सारी बिजनेस ट्रांजैक्शंस को, जो भी बिजनेस के अंदर ट्रांजैक्शंस हो रही है, शाम से माल लिया, मोहन को माल बेच दिया, फिर शाम से पैसे लिए, मोहन को दे दिए, तो ये सारी जितनी भी बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं, हमें इसको एक प्रॉपर तरीके से रिकॉर्ड करना है, जिससे कि ना ही हम समझ पाएँ, सामने वाला जो यूज़र है वो भी बहुत अच्छे तरीके से चीज़ों को समझ पाए, सीख पाए, ठीक है। अब आगे समझते हैं हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होती हैं। हिंदी में बोला जाता है इसे आर्थिक क्रियाएं। जो भी ऐसी क्रियाएं होती हैं, जो भी ऐसी एक्टिविटीज़ होती हैं जिससे कि हम पैसा कमाते हैं, वो क्या होती हैं, economic activity होती है। जैसे कि टेलर है, ठीक है, वो कपड़े सिलता है और उसके बदले में वो अपनी फीस चार्ज करता है, ठीक है, तो वो क्या है, economic activity है। एक टीचर है, पढ़ाता है, उसके बदले में वो क्या चार्ज करता है, सैलरी चार्ज करता है कॉलेज से या फिर स्कूल से, तो वो क्या है, वो हमारी economic activity है। एक डॉक्टर है, वो अपना प्रोफेशन चला रहा है, अपना क्लिनिक खोल कर बैठा है और पेशेंट्स आते हैं, उसे देखता है, फीस चार्ज करता है, क्या है, economic activity है। इसी के साथ हम सीखेंगे नॉन economic activity किसे बोलते हैं। ध्यान दीजिएगा, एक डॉक्टर है, अपने ही बेटे का इलाज कर रहा है, ठीक है, तो उसके बेटे से उसे पैसे तो नहीं मिलेंगे, यानी कि वो क्रियाएं जो कि हम करें बट बदले में हमें पैसे ना मिलें, जैसे हो गया चैरिटी हो गया, ठीक है, तो ये सारी की सारी एक्टिविटी कौन सी कहलाती हैं, नॉन economic activity कहलाती हैं, ठीक है, ध्यान रहेगा। वैसे मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो जितने भी टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं ना, इनकी एक सेपरेट वीडियो भी डली हुई है, हर एक टॉपिक की सेपरेट वीडियो आप लोगों को हमारे चैनल पे मिल जाएगी, लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, बट आप प्लेलिस्ट में जाकर भी उसको सर्च कर सकते हैं। आगे देखते हैं हम, आ रहा है capital. कैपिटल का मतलब क्या होता है, पूंजी, जिससे हम एक मालिक जो भी पैसा अपने बिजनेस में लगाता है, जो भी मालिक अपना पैसा जो है बिजनेस में इन्वेस्ट करता है जिससे कि बिजनेस रन करता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, capital बोलते हैं। मान लीजिए मैंने एक बिजनेस शुरू किया, मान लीजिए मोमोज का बिजनेस शुरू किया, तो मैंने 10,000 रुपये लगाए उसमें, ठीक है, जिससे कि मैं बिजनेस को चलाऊंगा, तो वो क्या है, मेरी 10,000 रुपये capital है जिससे कि मैंने बिजनेस को शुरू किया है, ठीक है, याद रहेगा। चलिए आगे देखते हैं हम। आगे आ रहा है गुड्स। जितनी भी वस्तुएं होती हैं जो कि हम बिजनेस में प्रोडक्शन करने के लिए, बिजनेस एक्टिविटीज़ करने के लिए सामान खरीद कर लाते हैं, तो वो क्या कहलाया जाता है, गुड्स कहलाए जाते हैं। जैसे कि मेरे को बिस्किट्स बनाने हैं तो मैं आटा खरीद के लाऊंगा, मैं चीनी खरीद के लाऊंगा, मैं दूध खरीद के लाऊंगा, तो ये सारे के सारे क्या हैं, ये गुड्स हैं, ठीक है, ध्यान रहेगा। नेक्स्ट जो है वो है स्टॉक। स्टॉक का मतलब क्या होता है, मान लीजिए मैंने बिस्किट्स बना लिए, ठीक है, अब बिस्किट को बनाने के बाद जो माल बनके तैयार हुआ है उसी को बोलेंगे स्टॉक। उसी को क्या बोला जाएगा, स्टॉक बोला जाएगा, जो कि सेल के लिए रेडी है उसको क्या बोलेंगे, स्टॉक बोलेंगे, ध्यान रहेगा। चलिए आगे चलते हैं। आगे हम देखते हैं कंज्यूमर किसे बोलते हैं। कंज्यूमर मतलब हिंदी में बोला जाए तो उपभोक्ता। ध्यान दीजिएगा, उपभोक्ता कौन होता है, जो अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए, अपनी नीड को पूरा करने के लिए किसी भी चीज़ को यूज़ करता है, इस्तेमाल करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, उपभोक्ता यानी कि कंज्यूमर बोलते हैं। फॉर एग्जांपल, मेरे को भूख लगी थी, मैंने एक आम खा लिया, उससे क्या हुआ, आम खाने से मेरी सेटिस्फेक्शन पूरी हुई, मुझे सेटिस्फेक्शन मिली ना, मुझे भूख लग रही थी, वो आम खाने से मेरी भूख दब गई, तो वो क्या है मेरे लिए, वो सेटिस्फेक्शन को पूरा करना हुआ, तो मैं कौन हो गया, मैं कंज्यूमर हो गया, ठीक है। आप लोगों को नीड होती है कि आप लोगों के पास एक लग्जरी कार हो, ठीक है, तो वो लग्जरी कार आप लोगों को मिल गई, आप लोग चला रहे हो उसे और चला के आप लोग बहुत आनंद महसूस कर रहे हो, बहुत खुश हो रहे हो, तो वो क्या है, आपकी सेटिस्फेक्शन को पूरा किया उस कार ने, तो वो क्या, आप लोग कौन हो गए, कंज्यूमर हो गए। कहा जाएगा कि आप लोगों ने कार को कंज्यूम किया, ठीक है, ध्यान में रहेगी बातें। तो चलिए अब नेक्स्ट जो हम देखते हैं वो देखते हैं बायर। बायर कौन होता है? बायर वो होता है जो चीज़ को खरीदता है, यानी कि खरीदने वाला, जो कि कोई भी गुड्स को, कोई भी सर्विसेज को लेता है और बदले में पैसे देता है, वो कौन हो गया, बायर हो गया। डिफरेंस होता है बायर में और कंज्यूमर में। ज़रूरी नहीं कि बायर जो है वो ही कंज्यूमर हो, ज़रूरी नहीं कि जो कंज्यूमर है वही बायर हो। मान लीजिए मेरा जो ब्रदर है वो कोई भी बिस्किट खरीद के लाया और कंज्यूम मैंने कर लिए, मैंने उसका उपभोग कर लिया, तो मैं कौन हो गया, मैं कंज्यूमर हो गया। तो मेरा भाई कौन हो गया, वो बायर हो गया, ठीक है, ध्यान रहेगा। नेक्स्ट जो हम देखते हैं वो देखते हैं goods and services. गुड्स अभी मैंने आप लोगों को बताया, गुड्स क्या होते हैं, जिसे हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, यानी कि वस्तुएं। सर्विसेज क्या होती है, जिसे हम छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, सिर्फ उनका यूज़ कर सकते हैं, सिर्फ उनसे जो सेटिस्फेक्शन है उसको प्राप्त कर सकते हैं। सर्विसेज इनटेंजिबल होती है, जो कि दिखाई नहीं देती। फॉर एग्जांपल, आप लोग मूवी देखने जाते हो, ठीक है, 500 रुपये की टिकट ली आप लोगों ने, तो आप लोग कोई सामान घर पे लेके आते हो क्या, या फिर जो जहाँ पर आपने लोगों ने थिएटर में मूवी देखी आप लोग सीट फाड़ कर ले आते हो, ऐसा तो नहीं है।
तो वहाँ पे आप लोगों ने सिर्फ उसकी सेवाएं ली, उस थिएटर की सेवाएं ली, सर्विसेज ली। आप लोगों मेट्रो में जाते हो तो क्या मेट्रो की सीट पे अपना नाम लिख के आ जाते हो कि इस सीट के लिए मैंने पैसे दिए हुए हैं, टोकन लिया हुआ है, तो ये सीट मेरी हो गई, आज से मैं ही बैठूंगा इस सीट पर? ऐसा नहीं होता ना। तो जो भी चीज़ें हम सर्विसेज में क्या होते हैं, सर्विसेज को अवेल करते हैं, यानी कि उसका यूज़ करते हैं, ठीक है। और गुड्स में क्या होता है, हम उसके मालिक बन जाते हैं। मैं एक पेन खरीद के लाऊंगा, अब वो पेन मेरा है, मैं चाहे उसे जैसे मर्जी यूज़ करूं, ठीक है ना। तो अब आगे देखते हैं, आगे है नेक्स्ट है हमारे पास एसेट्स। एसेट्स का मतलब क्या होता है, यानी कि हमारी संपत्ति जिस पे हमारा अधिकार है, जो कि चीज़ हमने खरीदी है, बेसिकली जिस चीज़ में हमने इन्वेस्ट किया है सो that वो हमारे बिजनेस को लंबे समय तक फ़ायदा पहुंचाएगी। जैसे कि मैंने मशीन खरीदी, अब मशीन मेरे को लंबे समय तक मेरे बिजनेस को फ़ायदा पहुंचाएगी, वो क्या है, मेरी प्रोडक्शन को बढ़ाएगी, तो वो क्या है, हमारी एसेट्स है। बिल्डिंग है, हमारी एसेट्स है, ठीक है। तो एसेट्स क्या होती हैं, हमारी संपत्ति जिस पे हमारा अधिकार होता है। नेक्स्ट है लायबिलिटीज़। लायबिलिटीज़ क्या होती है, हमारे ऑब्लिगेशंस को लायबिलिटीज़ बोलते हैं, यानी कि जो हमें पे करना है, दूसरों को देना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल बिल्स हैं, फॉर एग्जांपल टैक्स है, और भी क्रेडिटर्स हैं हमारे, या जिनसे हमने पैसा उधार लिया हुआ है, लोन है हमारा, वो क्या है, हमारी लायबिलिटीज़ हैं। मान लीजिए मैंने किसी से सप्लायर से गुड्स जो हैं परचेज़ किए उधार पे, तो कल को मैं सप्लायर को पैसा दूंगा, है ना, तो वो सप्लायर कौन हो गया, मेरा creditor हो गया, यानी कि मेरी लायबिलिटीज़ हो गई, ठीक है। नेक्स्ट हम समझते हैं प्रॉफिट क्या होता है। देखिए सिंपल है, बचपन से ही हम लोग सीखते आ रहे हैं प्रॉफिट क्या होता है कि 100 रुपये की चीज़ थी, ठीक है, उसको 120 रुपये में बेच दिया, तो जो 20 रुपये का डिफरेंस है वो क्या है, मेरा प्रॉफिट है। यानी कि जो भी हम कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा में हम चीज़ों को बेच देते हैं वो क्या होता है, हमारा प्रॉफिट होता है। उसके बाद हम सीखेंगे गेन क्या होता है। गेन भी हमारा सरप्लस होता है। बस इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल हमें समझना होगा। मान लीजिए मेरे पास कोई फ़ोन है, ठीक है, एसेट्स है मेरी। अब एसेट्स को मान लीजिए मैंने बेच दिया, 10,000 रुपये का मैंने फ़ोन लिया था, फ़ोन को अब आज की डेट में वो वैल्यू कितनी रह गई होगी, मान लीजिए 3 साल पहले लिया था, अब आज की डेट में उसकी वैल्यू रह गई होगी लेट से 4,000 रह गई होगी, 6,000 रुपये वैल्यू घट गई। जो वैल्यू घट गई उसे क्या बोलते हैं हम, डेप्रिसिएशन। उसको क्या बोलते हैं, डेप्रिसिएशन। जो 6,000 रुपये की वैल्यू कम हो गई उसे बोलेंगे डेप्रिसिएशन, वो एक प्रकार का लॉस है। अच्छा, 4,000 रुपये में 4,000 रुपये का फ़ोन की आज की वैल्यू रह गई, मैंने उस फ़ोन को बेच दिया 5,000 रुपये में, तो 1,000 रुपये का फ़ायदा हो गया ना। क्यों? क्योंकि आज की डेट में उस देखा जाए तो मार्केट में उस फ़ोन की कीमत कितनी है, 4,000 रुपये। मैं कितने में सेल कर रहा हूँ उसको, 5,000 रुपये में, यानी कि 1,000 रुपये का फ़ायदा हो रहा है। तो वो जो 1,000 रुपये है मेरे लिए क्या है, वो गेन है, प्रॉफिट नहीं होगा। ध्यान दीजिएगा, क्यों? क्योंकि प्रॉफिट जो होता है वो निकलता है हमारे बिजनेस से, जिस चीज़ का हम बिजनेस कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मैं बिस्किट का बिजनेस कर रहा हूँ, तो बिस्किट सेल करने से मेरे को जो भी एक्स्ट्रा सरप्लस होगा वो मेरा क्या कहलाया जाएगा, प्रॉफिट कहलाया जाएगा। बट गेन का मतलब क्या होता है, जो हम एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ से अर्न करते हैं, एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ से हमने सरप्लस अर्न किया। फॉर एग्जाम्पल कोर्ट में कोई केस चल रहा था और उसके केस मैं जीत गया और उस केस से मुझे 20,000 रुपये मिल गए, तो वो क्या है, मेरा गेन है, ठीक है ना। तो एक्स्ट्रा जो भी एक्टिविटीज़ होती है अदर देन बिजनेस, उससे हम क्या मिलता है, गेन मिलता है। नेक्स्ट आ गया हमारे पास लॉस। लॉस का मतलब क्या होता है, 100 रुपये की चीज़ थी, हमने 80 रुपये में बेच दी, 20 रुपये का लॉस हो गया। यानी कि जो भी हम सेलिंग कॉस्ट प्राइस से कम पे माल बेचते हैं वो हमारा क्या बन जाता है, लॉस बन जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे किसकी, इनकम की। ध्यान दीजिएगा, इसी एग्जाम्पल को कैरी करते हैं। 100 रुपये की चीज़ थी, 20 रुपये का प्रॉफिट जोड़ा, 120 रुपये में बेच दिया, तो जो 120 रुपये मेरे पास आए वो क्या है, मेरी इनकम है, ठीक है ना, टोटल इनकम जिसमें कॉस्ट भी इंक्लूड है और प्रॉफिट भी इंक्लूड है। ध्यान में रहेगी बात को। नेक्स्ट देखते हैं हम एक्सपेंसेस। एक्सपेंसेस क्या होते हैं, बिजली का खर्चा है, लोगों को सैलरी देनी है जो मेरे यहाँ पर काम कर रहे हैं, मुझे रेंट पे करना है, तो ऐसे जितने भी ये खर्चे हैं इसे हम क्या बोलते हैं, एक्सपेंसेस। हिंदी में बोला जाए तो व्यय, ठीक है, याद रहेगा। तो ये तो थी आप लोगों की क्लास, पहली क्लास। मैंने कोशिश की है कि बेसिक्स आप लोगों को बताऊं मैं, तो काफ़ी सारे बेसिक्स आप लोगों ने सीखे हैं आज। तो आप लोगों को कोई डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि सर ये चीज़ मुझे समझ में नहीं आई है, मैं आप लोगों के लिए अगेन एक क्लास ले लूँगा इसके बारे में। और मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर कि नेक्स्ट टॉपिक मैं कौन सा लेकर आऊँ आप लोगों के लिए जो आप लोगों को समझना है, ठीक है। तो चलिए अब मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।